कोई भी गीतकार हो, चाहे सिंगर हो, चाहे म्यूजिक डायरेक्टर हो, अब इस जिद पे बैठ जाए कि नहीं हम भजन ही बनाएंगे तो कल को उसको काम मिलना बंद हो जाएगा।
हम्म हम्म
तो हमारी मजबूरी ये भी है कि जो लोग सुन रहे हैं वो हमको सुनाना पड़ेगा। और ये एक छोटा सा सवाल हो है जो कभी नहीं सुलझ पाएगा।
हम्म
जो उपभोक्ता और उत्पादक के बीच का जो एक रिश्ता है, इसमें जो एक आरोप प्रत्यारोप का दौर है, ये कभी नहीं सिलटेगा।
हम्म हम्म
कलाकार कहता है कि पब्लिक सुनेगी नहीं तो हम बनाएंगे नहीं, और पब्लिक कहती है कि आप बनाएंगे।
हम्म। नमस्कार, मैं दीपक विशाल और आप देख रहे हैं BIGNEWS9। बनारस में हैं हम और लगातार, चूँकि बनारस जिसको कहा जाता है घाटों की शहर, भगवान भोलेनाथ की नगरी और तमाम श्रद्धालुओं के लिए एक आस्था का केंद्र भी रहा है। लेकिन साथ ही साथ अगर हम बात करें तो हिंदी भोजपुरी का एक संगम भी देखने को मिलता है बनारस में। उसी बात को हम आज आगे बढ़ाएंगे और चर्चा करेंगे कुछ गीत संगीत की दुनिया से कि भोजपुरी में क्या स्थिति बनी हुई है और कैसे इसको सुधार की तरफ लेकर जाया जा सकता है। हमारे साथ मौजूद हैं कुंदन प्रीत, जो एक लेखक हैं, लिखते हैं, बहुत बेहतरीन गीत लिखते हैं और इनसे हम तमाम मुद्दों पर चर्चा करेंगे। बहुत बहुत स्वागत है कुंदन जी।
नमस्कार, प्रणाम। आप सभी बिग, BIGNEWS9 के जितने भी दर्शक हैं, जितने फॉलोवर हैं, आप सबको मेरी तरफ से अभी नौ वर्ष बीता है, नौ वर्ष की ढेर सारी शुभकामनाएं।
हम्म, हम्म।
और अभी हम लोग बाबा की नगरी में हैं, तो आप सबको, आप सब पे महादेव की कृपा बनी रहे।
भोजपुरी को जिस तरह से अश्लीलता का ग्रहण लगा दिया गया है, लगातार अ, भोजपुरी पर अश्लीलता की बातें कही जाती है, क्या लगता है इसकी इसको सुधार की तरफ कैसे लेके जाया जा सकता है? क्योंकि आप लिखते हैं और एक इस गीत की शुरुआत यहीं से होती है, इसको कैसे सुधारा जा सकता है?
जैसे ये आरोप प्रत्यारोप का जो दौर होता है ना,
हम्म,
तो ये आज नहीं है।
हम्म,
मतलब ऐसा नहीं है कि आरोप प्रत्यारोप का जो दौर है, जो सिस्टम है, वो अब चला है।
हम्म,
वो तब भी था जब सतयुग था।
हम्म,
आरोप प्रत्यारोप तो उन पे भी लग गया था जिनको पुरुषोत्तम कहा गया, मतलब कि श्री राम जी पे भी आरोप प्रत्यारोप लगे, सीता पे लगे।
हम्म, बिल्कुल।
उस समय सतयुग था, अभी कलयुग चल रहा है।
हम्म, हम्म,
तो इस दौर में किसी भी चीज़ पे आरोप प्रत्यारोप न लगे ऐसा नहीं हो सकता, ऐसी कल्पना भी नहीं की जा सकती है।
हम्म,
जो लोग आरोप प्रत्यारोप लगाते हैं
हम्म,
हम उनसे पूछना चाहते हैं कि जिस यूट्यूब पे आपको लगता है कि भोजपुरी के गीत अश्लील मिल रहे हैं,
हम्म।
तो आप लोगों की जानकारी दुरुस्त कर दें। भोजपुरी में अच्छे गीत भी बहुत सारे आते हैं।
बिल्कुल।
अच्छे गीत गाने वालों के कुछ नाम हम आपको गिना दें, आप लोगों को ना पता हो तो आप लोग सर्च करिएगा।
हम्म।
भरत शर्मा व्यास जी हैं, मदन राय जी हैं, गोपाल राय जी हैं, कल्पना पटवारी हैं, शारदा सिन्हा जी हैं, और हमें माफ़ करेंगे वो लोग जिनका नाम हम अभी भूल रहे हैं।
बिल्कुल। हम्म। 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 हम्म।
मतलब ऐसे तमाम लोग हैं जो अच्छे गीत गाते हैं।
नहीं नहीं, ये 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 तो भोजपुरी के दिग्गज हैं जिन्होंने भोजपुरी को एक अच्छा मुकाम दिया, लेकिन अश्लीलता का दौर की जब शुरुआत हुई तो उसके बाद अब जिस तरह के हालात है, इसको कैसे रोका जा सकता है?
जी। हम्म। जैसे क्या है ना, जिस दौर पे, जिस दौर में ये लोग गाते थे, जिस दौर, जो दौर ये सब महान लोगों का था, उस टाइम पे भी कुछ लोग थे जो अश्लील गाते थे, लेकिन उस टाइम पब्लिक ने इनको सर पे रखा था, उन्हें साइड किनारे करके रखा था।
हम्म। बिल्कुल। किनारे कर दिया।
अभी जो पब्लिक है वो इन्हीं लोगों को सर पे रखी हुई है और जो अच्छा काम करने वाले हैं उनको किनारे पे रखी हुई है।
हम्म।
बाकी मैं मैं लिखता हूँ तो मैं इस आरोप से अपना पीछा नहीं छुड़ा सकता कि मैंने नहीं लिखा हो, मैंने दो चार सौ पाँच सौ गाने मेरे हैं, तो हम इस आरोप से पीछे बिल्कुल नहीं हट रहे कि हमने अश्लील नहीं लिखे होंगे, हमने भी लिखे होंगे।
हम्म। हम्म।
जितने लोग गा रहे हैं, जितने लोग लिख रहे हैं, क्योंकि अभी संगीत क्या है,
हम्म।
ये सिर्फ दर्शन की चीज़ नहीं रही, संगीत दर्शन के साथ साथ प्रदर्शन की चीज़ हो गई।
हम्म। बिल्कुल।
ठीक है, तो प्रदर्शन उसी चीज़ का हो रहा है जिस चीज़ पे व्यू जा रहे हैं। आज कंपनियां उसी चीज़ को खरीदती हैं जिनसे पैसा है।
हम्म।
तो कोई भी गीतकार हो, चाहे सिंगर हो, चाहे म्यूजिक डायरेक्टर हो, अब इस जीत पे बैठ जाए कि नहीं हम भजन ही बनाएंगे, तो कल को उसको काम मिलना बंद हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
तो हमारी मजबूरी ये भी है कि जो लोग सुन रहे हैं वो हमको सुनाना पड़ेगा। और ये एक छोटा सा सवाल हो है जो कभी नहीं सुलझ पाएगा,
हम्म।
जो उपभोक्ता और उत्पादक के बीच का जो एक रिश्ता है, इसमें जो एक आरोप प्रत्यारोप का दौर है, ये कभी नहीं सिलटेगा।
हम्म। हम्म।
कलाकार कहता है कि पब्लिक सुनेगी नहीं तो हम बनाएंगे नहीं, और पब्लिक कहती है कि आप बनाएंगे नहीं तो हम सुनेंगे नहीं।
हम्म। हम्म।
इस सवाल का जवाब कभी न सुलझा है न सुलझेगा। जैसे कि एक सवाल बहुत रहता है कॉमेडी में, और ये कि मुर्गी पहले आई कि अंडा, ये क्लियर नहीं हो पाता है।
हम्म। हम्म।
पब्लिक कहती है आप नहीं गाएंगे तो हम सुनेंगे नहीं, और कलाकार कहता है कि आप सुनेंगे नहीं तो हम गाएंगे नहीं।
हम्म।
चूँकि बिहार में, उत्तर प्रदेश में सरकारों ने, डीएम ने, यहाँ तक कि जितने अधिकारी अलग अलग जिला में भी भोजपुरी गानों पर रोक लगा दी, अश्लीलता गानों पर बजाने पर, बावजूद इसके बज रहे हैं। एक और पहलू है, जैसे आपने कहा कि आरोप प्रत्यारोप लगातार लगते रहते हैं।
बिल्कुल।
मेरा मानना ये है, जहाँ तक हम समझ पा रहे हैं भोजपुरी को, अश्लीलता हर इंडस्ट्री में है, सब लोग गा रहे हैं, यहाँ तक कि हिंदी में भी जो आप वीडियोस देखते हैं उसमें भोजपुरी से कहीं ज़्यादा है।
बिल्कुल।
लेकिन जिस तरह के शब्द का चुनाव भोजपुरी में किया जाता है, उस तरह की साहित्यिक शब्दें भोजपुरी के पतन की ओर ले जा रही हैं। लाइक कि अगर हम बात करते हैं घूम फिर कर के हम ऐसे ऐसे शब्दों पर जिसको आप बोलचाल की भाषा में प्रयोग नहीं कर सकते हैं, लेकिन गाना में प्रयोग होता है, इसकी सुधार कब की जाएगी?
जैसे जो संगीत है ना, उसमें हर तरीके के गाने होते हैं, ठीक है।
हम्म।
किसी भी व्यक्ति पे इस तरह का दबाव नहीं है कि आप अश्लील ही सुने, आप भजन सुनिए।
बिल्कुल। हम्म।
सुधार सिर्फ इसलिए होगा, देखिए कोई भी संस्था हो,
हम्म।
कोर्ट हो, पुलिस प्रशासन हो,
हम्म।
न्यायपालिका हो, कार्यपालिका हो, ये सारी चीज़ें पब्लिक चलाती है, ठीक है।
हम्म।
इन सारी ये सारी व्यवस्थाएं पब्लिक के लिए हैं।
हम्म।
पब्लिक चाहती है सरकार बदल जाती है, ठीक है।
हम्म।
पब्लिक चाहती है सरकारें बदल जाती है, पब्लिक चाहती है अधिकारियों का तबादला होता है।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
तो सारा पावर पब्लिक के हाथ में है। कभी भी संगीत ने, कभी भी प्रशासन ने पब्लिक का प्रतिनिधित्व नहीं किया है।
बिल्कुल।
पब्लिक प्रतिनिधित्व करती है, चाहे अपने कलाकारों का, अपने नेताओं का, अपने अधिकारियों का, हर एक सिस्टम का।
हम्म।
तो सारा जो कंट्रोल है वो पब्लिक के हाथ में है, जो सच्चाई भी है।
हम्म। हम्म।
कल को इग्नोर कर दे पब्लिक। आज आज मार्केट में आप क्या बेचना है, मान लीजिए मार्केट में आपकी किसी चीज़ की दुकान है,
हम्म।
तो आप बेचेंगे जिस चीज़ की डिमांड है वो आप बेचेंगे ना।
हम्म।
जिस चीज़ की डिमांड बंद हो जाएगी वो सामान आप मंगाना बंद कर देंगे।
हम्म।
सिंपल सी बात है।
तो आपके कहने का जो तात्पर्य है वो मैं जहाँ तक समझ पा रहा हूँ कि भोजपुरी में अश्लीलता का सिर्फ आरोप लगाया जा रहा है, लोग लगा तो रहे हैं लेकिन चुपके से पिछले दरवाजे से वो भी सुन रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, मेरे कहने का सिर्फ यही मतलब है कि लोग बोलते तो हैं कि विरोध हो रहा है, लेकिन वो विरोध दिख नहीं रहा है।
हम्म। हम्म।
आप जिसको अश्लील बोलते हैं उन लोगों का प्रोजेक्ट ढाई लाख में, तीन लाख में, चार लाख में, पाँच पाँच लाख में बिकता है, कंपनियां खरीद रही हैं।
हम्म। हम्म।
जिनको आप लोग ये कहते हैं कि हम इन चीज़ों का विरोध करते हैं, ये ऐसे, ऐसे गीतों को गाने वालों का हम विरोध करते हैं, तो आप जिसका विरोध करते हैं वो स्टार बने हुए हैं और जिसका आप सपोर्ट करते हैं उसको आप लोगों ने घर पे बैठाया हुआ है।
हम्म। हम्म।
तो आजकल के दौर में जो कलाकार आएगा इंडस्ट्री में वो तो यही मनाएगा कि भैया आप लोग हमारा विरोध ही करिए, सपोर्ट करेंगे तो घर बैठा देंगे।
हम्म। एक निजी सवाल कि चूंकि संगीत के इस सफ़र में लिखने का दौर कब से शुरू हुआ और क्या रहा जर्नी अब तक का?
देखो, मुझे लिखते हमको लगता है कि धीरे धीरे छः साल लगभग गुजर चुके हैं।
हम्म।
और मेरे, मेरा जहाँ घर है, मैं उत्तर प्रदेश मऊ का रहने वाला हूँ
हम्म।
और मैंने संगीत भी सीखा हुआ है, क्योंकि माहौल नहीं था और समय का साथ नहीं था, तो शायद मैं बहुत ज़्यादा तो सीख नहीं पाया।
हम्म।
प्रोफेशनली मैं राइटर था नहीं, ना ही मैं हूँ, ना मैं ये मानता हूँ कि लोग हमको राइटर कहें।
हम्म।
शौकिया तौर पे लिखता था, कुछ गाने रिलीज हुए, लोगों ने पसंद किए, डिमांड बढ़ा तो काम शुरू हो गया, तो लोगों को अच्छा लगता है, मैं सेवा में लगा हुआ हूँ।
हम्म। हम्म। तो अभी फुल टाइम आप एक गीतकार की भूमिका में आ गए हैं।
जी, अभी तो मैं फुल टाइम गीतकार की भूमिका में छः साल से काम कर रहा हूँ।
हम्म।
और मैंने शुरुआत किया है, चूँकि समय नहीं मिल पाया, ये सोचते कि अब कर लेंगे, कल कर लेंगे, परसों कर लेंगे, ये सोचते सोचते अच्छा खासा समय बीत गया हमारा।
हम्म। एक और हाँ।
लेकिन मैंने अब सिंगिंग भी शुरू किया है, मेरे एक दो गाने रिलीज हुए हैं और लगातार मेरे मेरे गाए हुए गाने भी पब्लिक के बीच जाएंगे और उम्मीद है कि जो प्यार हमारी लेखनी को मिली है, हमारी आवाज़ को भी मिले।
हम्म। एक और अ, बहुत अहम सवाल है, जैसे भोजपुरी इंडस्ट्री के जिस नज़र से हम देखते हैं, तमाम इंडस्ट्रीज अब तक की जो रही है उसमें लिखने वालों की भूमिका एक अलग होती है, वो अपनी रोजी रोटी भी चलाते हैं, उनकी जीवन यापन होती है। लेकिन भोजपुरी में लेखकों का जो दौ- दशा है ये दयनीय है, ना तो इनको उसका क्रेडिट दिया जाता है, पैसे तो बिल्कुल भी नहीं है, तो फिर आप सरवाइव कैसे करते हैं?
जैसे भोजपुरी में समस्या ये है कि जो भोजपुरी की पब्लिक है, ठीक है, जो भोजपुरी और ये जो महान लोग हैं, जो सरताज बने बैठे हैं, इन लोगों ने भोजपुरी की लगभग वो दशा कर दी है
हम्म। हम्म।
कि बहुत सिंसियर लोग, बहुत पढ़े लिखे लोग, उनको अच्छा भी लगे तो भी भोजपुरी नहीं सुनते अपना स्टेटस बचाने के लिए।
बिल्कुल।
अपने लोगों में, जैसे वकील हों, डॉक्टर हों, इंजीनियर हों, तो उनकी भाषा भी है भोजपुरी, वो चाहते भी, उनको अच्छा भी लगता है, लेकिन बदनामी ना हो इस चक्कर में भोजपुरी नहीं सुनते।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो भोजपुरी जितने लोग सुनते हैं हमारे हमारे हिसाब से वो सिर्फ हीरो को जानते हैं और सिंगर को।
हम्म।
अब तो धीरे धीरे दौर बदला है कि अब राइटर के, म्यूजिक डायरेक्टर के, कैमरामैन के, मतलब टेक्नीशियन को भी लोग पहचानने लगे हैं, वो लोग लाइव आते हैं, उन लोगों का इंटरव्यू होता है।
हम्म।
तो जो कंपनियां होती हैं वो डायरेक्ट सिंगर के साथ काम करती हैं, ठीक है।
हम्म।
तो ये पूरा कंट्रोल सिंगर के हाथ में है। अभी फ़िलहाल इस ये बात कोई छुपी हुई नहीं है और मैं इस मुद्दे के कारण बहुत विवादों में भी रहता हूँ मेरे, कि अभी भोजपुरी के टेक्नीशियनों की जो हालत है वो बहुत दयनीय है।
हम्म। हम्म।
हाँ,
गीतकार की हालत इतनी दयनीय क्यों है? क्योंकि एक सिंगर को स्टार बनाने में पहला कड़ी वही होता है। अगर गीत अच्छे नहीं होंगे तो स्टार बनना तो दूर, वो किसी गली में भी नहीं रह सकता। लेकिन उसके बावजूद भी जो तथाकथित स्टार हैं, बड़े बड़े गाड़ियों में घूम रहे हैं, बड़े बड़े बंगले बना लिए हैं, रिवेन्यू पैसे की कमी नहीं है, गीतकार भूखे क्यों मर रहे हैं?
नहीं नहीं, गीतकार भूखे नहीं मर रहे हैं, ऐसा भी नहीं है। भोजपुरी इंडस्ट्री से हमको लगता है कि लाखों लोगों का घर चलता है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है कि कोई टेक्नीशियन भूखा मर रहा है।
हम्म। हम्म।
ये सच ज़रूर है कि जो टेक्नीशियन को मिलना चाहिए वो नहीं मिल रहा।
हम्म।
हाँ,
कैसे सुधार होगा इसका?
टेक्नीशियनों को सुधरना पड़ेगा, इसमें गलती स्टार की भी नहीं है।
हम्म।
नहीं नहीं, टेक्नी ऐसे ऐसे टेक्नीशियन हमने देखे वो स्टार के साथ फ़ोटो खिंचवा के खुश हैं।
हम्म।
उनको लगता है कि मेरे मोबाइल में, मोबाइल की गैलरी में सारे स्टारों के साथ फ़ोटो है तो मेरी ज़िंदगी गुजर जाएगी।
हम्म।
उन लोगों से निवेदन है कि इस सोच को बदलिए, प्रोफेशनल बनिए।
प्रोफेशनल बनिए।
और ये सच है कि 80% जो टेक्नीशियन है वो आज के टाइम में भी वो इतनी हिम्मत नहीं कर पाते कि वो अपने स्टार से बात कर सकें कि भाई मेरे इस काम का ये रेट आप दीजिए।
हम्म। बिल्कुल।
80% लोग। और यही कारण है कि मानस लोगों की मानसिकता ऐसी बनी हुई है कि कोई खड़ा होकर आवाज़ उठाता है तो स्टार को ये लगता है कि इनके अंदर घमंड आ चुका है।
हम्म।
मतलब अब आप हक से अपने पैसे की भी बात नहीं कर सकते स्टार से। भोजपुरी इंडस्ट्री की हालत इतनी दयनीय है।
हम्म।
हाँ,
तो बहुत बहुत धन्यवाद कुंदन प्रीत जी हमारे चैनल में आने के लिए।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
तो चूँकि अब तक हम बात कर रहे थे भोजपुरी के उन तमाम पहलुओं पर जिस पे आप अब तक जो लोग नहीं सोच पाते हैं, जो नहीं समझ पाते हैं, चूँकि अंदरूनी बहुत सारी चीज़ें हैं जो जानना ज़रूरी है, आम जनता को भी जानना ज़रूरी है, क्योंकि इनके भी घर परिवार होते हैं और ये भी अपने आप में अपने काम को प्रदर्शित करते हैं। स्टार बनाने में इनका भी उतना ही योगदान होता है जितना कि उनकी है। तो ऐसे तमाम खबरों को हम लेकर के आते रहेंगे। आप बने रहिए BIG NEWS9 के साथ। दीजिए इजाज़त, नमस्कार।